बिग बॉस चौदह के बाद अब rakhi sawant करने वाली हैं टेलीविज़न का सबसे बड़ा रियलिटी शो। लेकिन कौन सा है ये रियलिटी शो और क्या rakhi sawant इस रियलिटी शो में अकेली नजर आएंगी या फिर किसी के साथ? क्या है पूरी खबर, क्या है पूरा मामला, चलिए बताते हैं आपको। लेकिन उससे पहले हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो बता दूं आपको कि rakhi sawant Bigg Boss 14 से मिले बेशुमार फेम के बाद अब टेलीविज़न के दूसरे बड़े रियलिटी शो में जाने की तैयारियां कर रही हैं। रिसेंटली राखी ने एक पॉपुलर मीडिया पोर्टल को इंटरव्यू देते हुए इस बात पर क्लैरिटी दी थी कि जी हाँ, बिल्कुल राखी खुद इस बात के बारे में क्लैरिटी दे रही थी कि बहुत जल्द वो टेलीविज़न के एक बहुत बड़े रियलिटी शो में नज़र आ सकती हैं। लेकिन पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट ये है कि अब की बार राखी अकेली नहीं जाएंगी किसी भी शो में। अगर अब की बार राखी कोई रियलिटी शो करेंगी तो वो अपने हस्बैंड रितेश के साथ करेंगी। जी हाँ, रितेश एक ऐसा नाम बन चुका है बिग बॉस 14 के बाद जिसे हर कोई ढूंढ रहा है, जिसका चेहरा हर कोई देखना चाहता है। तो अगर राखी की माने तो बहुत जल्द एक रियलिटी शो में वो अपने हस्बैंड रितेश के साथ नज़र आ सकती हैं। वैसे राखी ने ये तो नहीं बताया कि कौन सा रियलिटी शो वो करेंगी। जब उनसे ये पूछा गया कि रियलिटी शो का नाम बता दे तो राखी ने साफ-साफ कह दिया नो कमेंट्स। लेकिन अगर सूत्रों की माने तो 99% चांसेस हैं कि rakhi sawant अब अगर रितेश के साथ नज़र आने वाली हैं किसी शो में तो वो हो ना हो नच बलिए ही होगा, क्योंकि नच बलिए एक ऐसा शो है जहां पर आपको अपने पार्टनर यानी अपने बलिए के साथ करना होता है परफॉर्म और पार्टिसिपेट। इसके अलावा एक और ख़बर अगर आपको मैं दूं तो वो ये होगी कि rakhi sawant का जिस तरह बिग बॉस के साथ पुराना नाता था, जिस तरह बिग बॉस के फर्स्ट सीज़न के बाद rakhi sawant Bigg Boss season 14 में नज़र आई थी, बिल्कुल उसी तरह राखी का नच बलिए के साथ भी पुराना नाता है। अगर आपको याद हो तो rakhi sawant nach baliye के सीज़न 3 में यानी तीसरे सीज़न में अपने एक्स बॉयफ्रेंड अभिषेक के साथ नज़र आई थी। नज़र क्या आई थी, टॉप 3 में पहुंच चुकी थी rakhi sawant अपने बलिए अभिषेक के साथ। और आज सालों बाद फिर से ऐसी खबरें उड़ रही हैं कि rakhi sawant अब अपने हस्बैंड रितेश के साथ दोबारा में नच बलिए में एंट्री करेंगी। तो क्या आप भी rakhi sawant को नच बलिए में दोबारा देखने के लिए हैं एक्साइटेड? जो भी है आपकी राय हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं।